नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा ये वीडियो लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के PAINTING SUBJECT के स्टूडेंट्स के लिए। और दोस्तों, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर नाइन, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का विकास पर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उनके आंसर्स के साथ। दोस्तों, ये सभी प्रश्न आपके second term board exam pattern पर बेस्ड हैं। तो शुरू कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज को वर्तमान रूप में कब स्वीकृत किया गया? तो भारतीय संविधान सभा के द्वारा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में तिरंगे के वर्तमान स्वरूप को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकृति प्रदान की गई थी। क्वेश्चन नंबर सेकेंड, राष्ट्रीय ध्वज को स्वीकृत करने से पहले किन किन बिंदुओं पर गहन विचार विमर्श हुआ था? दोस्तों, ये वर्ड यहाँ पर गलत है, तो ये है इसका आंसर नंबर टू। भारत के लोगों की भावनाओं, राजनीतिक व सामाजिक आकांक्षाओं तथा स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत आंदोलनकारियों की चाहतों को ध्यान में रखते हुए गहन विचार विमर्श के बाद भारतीय तिरंगे झंडे के वर्तमान स्वरूप को 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में भारतीय संविधान सभा के अंतर्गत स्वीकृति प्रदान की गई थी। क्वेश्चन नंबर तीन, राष्ट्रीय ध्वज की संरचना का प्रतीकात्मक विश्लेषण विश्लेषण कीजिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। तो इसका आंसर होगा, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा कहा जाता है और यह तिरंगा इसके तीन रंगों के कारण कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंगों की छत्तीस पट्टियां हैं। सबसे ऊपर नारंगी रंग, बीच में सफ़ेद और सबसे नीचे हरे रंग की पट्टी है। सफ़ेद रंग की पट्टी पर एक नेवी ब्लू कलर से चक्र बना है जो कि सारनाथ का अशोक स्तंभ से लिया गया है। इस चक्र में 24 तिलियां हैं जो कि दिन के 24 घंटों का प्रतिनिधित्व करती हैं। नारंगी रंग साहस और वीरता को दिखलाता है, सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है, तो वहीं हरा रंग हरियाली और खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के राष्ट्रीय ध्वज के विकास की चरणबद्ध व्याख्या कीजिए। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का विकास तीन चरणों में हुआ है जिसका विवरण निम्नलिखित है। प्रथम चरण, कलकत्ता के पारसी बागान में 7 अगस्त 1906 को कांग्रेस की सभा का आयोजन किया गया। यहीं पर भारतीय लोगों की भावनाओं को व्यक्त करता एक ध्वज फहराया गया जिसे पहला राष्ट्रीय ध्वज कहा जा सकता है। इसमें हरे, पीले व लाल रंग की तीन क्षैतिज समानुपातिक पट्टियां थीं। शीर्ष पर हरी पट्टी में आठ सफेद कमल एक सीध में अंकित किए गए थे। मध्य की पीली पट्टी में गहरे रंग से वंदे मातरम देवनागरी लिपि में अंकित किया गया था, जबकि नीचे की लाल पट्टी में बाईं ओर सफेद रंग से सूर्य तथा दाहिनी ओर अर्धचंद्र तथा उसके ऊपर एक सितारा अंकित था।
बात कर लेते हैं द्वितीय चरण की। तो दूसरा ध्वज 1921 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विजयवाड़ा, जिसको बैजवाड़ा भी कहा जाता है, अधिवेशन के दौरान आंध्र प्रदेश के एक उत्साही युवक पिंगली वेंकैया ने तैयार करके अधिवेशन के संचालक मोहनदास करमचंद गांधी को सौंपा था। यह ध्वज दो क्षैतिज हरी व लाल पट्टी से बना था तथा मध्य में गांधी चरखा अंकित था। हरी पट्टी मुस्लिम समुदाय का प्रतिनिधित्व करती थी तो लाल पट्टी हिंदुओं का प्रतिनिधित्व करती थी, जबकि चरखा क्रांतिकारियों का प्रतीक चिन्ह था। चरखे को उन्नति का द्योतक माना जाता था। बात कर लेते हैं तृतीय चरण की। तृतीय ध्वज, जिसे कि वर्तमान का तिरंगा कहा जाता है, भारतीय संविधान सभा ने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकृत किया था। ध्वज के इस रूप को भारत के लोगों की भावनाओं, राजनीतिक व सामाजिक आकांक्षाओं तथा स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत आंदोलनकारियों की चाहतों को ध्यान में रखते हुए गहन विचार विमर्श के बाद स्वीकृति प्रदान की गई थी। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब और कहाँ कराया नहीं है, ये होगा यहाँ पर फहराया जा सकता है। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज भारत के लोगों की आशाओं और आकांक्षाओं का प्रतिरूप है। यह राष्ट्रीय गौरव का प्रतीक है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को कब और कहाँ फहराया जा सकता है, इसका विवरण निम्नलिखित है। नंबर एक, जब भी ध्वज फहराया जाए तो उसे सम्मानपूर्ण स्थान दिया जाए, उसे ऐसी जगह लगाया जाए जहाँ से वह स्पष्ट रूप से दिखाई दे। पॉइंट नंबर टू, सरकारी भवन पर ध्वज रविवार और अन्य छुट्टियों के दिन में भी सूर्योदय से सूर्यास्त तक फहराया जा सकता है। विशेष अवसरों पर इसे रात को भी फहराया जा सकता है। पॉइंट नंबर तीन, ध्वज को सदा स्फूर्ति से फहराया जाए और धीरे धीरे आदर के साथ उतारा जाए। फहराते और उतारते समय बिगुल बजाया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखा जाए कि ध्वज को बिगुल की आवाज़ के साथ ही फहराया और उतारा जाए। पॉइंट नंबर फोर, जब ध्वज किसी भवन की खिड़की, बालकनी या अगले हिस्से से आड़ा या तिरछा फहराया जाए तो ध्वज को बिगुल की आवाज़ के साथ ही फहराया और उतारा जाए। पॉइंट नंबर फाइव, ध्वज का प्रदर्शन सभा मंच पर किया जाता है तो उसे इस प्रकार फहराया जाए कि जब वक्ता का मुंह श्रोताओं की ओर हो तो ध्वज उनके दाहिनी ओर हो। पॉइंट नंबर सिक्स, ध्वज किसी अधिकारी की गाड़ी पर लगाया जाए तो उसे सामने की ओर बीचों बीच या कार के दाईं ओर लगाया जाए। पॉइंट नंबर सेवन, फटा या मैला ध्वज नहीं फहराया जाता है। पॉइंट नंबर एट, ध्वज केवल राष्ट्रीय शोक के अवसर पर ही आधा झुका रहता है। पॉइंट नंबर नाइन, किसी दूसरे ध्वज या पताका को राष्ट्रीय ध्वज से ऊंचा या ऊपर नहीं लगाया जाएगा, ना ही उसको बराबर में ही रखा जाएगा। पॉइंट नंबर टेन, ध्वज पर कुछ भी लिखा या छपा नहीं होना चाहिए।
तो दोस्तों ये था आपका चैप्टर नंबर नाइन का सॉल्यूशन। आशा करती हूँ आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। दोस्तों प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें। चैनल भी सब्सक्राइब कर दें जिससे कि इस तरह की और वीडियोस भी आपको मिलती रहें।